हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे नारियल की चटनी बनाने की रेसिपी और देंगे इसके सारे ही टिप्स वीडियो के एंड में। नारियल की चटनी के बिना इडली, डोसा सब अधूरे हैं तो आज हम आपके साथ एकदम साउथ इंडियन स्टाइल की ये चटनी की रेसिपी शेयर करेंगे और अच्छी और बेस्ट कुकिंग करने के लिए हमारे साथ जुड़िए और कम मसालों और टिप्स के साथ अपनी कुकिंग को बेस्ट बनाइए। तो चलिए आज की हम ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम एक कच्चा नारियल ले लेंगे और इसके ऊपर जो बाल, जो जूट होती है, इसको निकाल लेंगे और इसके अंदर से इसका पानी भी निकाल के अलग कर देंगे और उसके बाद में तोड़ के इसके अंदर का दल निकालेंगे। तो एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इसके पानी को हम निकाल लेंगे। और अब यहाँ पर हमने आधा नारियल ले लिया है और इसको छोटे पीसेस में काट लिया है। आप चाहें तो इसको ग्रेट भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन हम यहाँ पर पीसेस में ही इसको काट के बनाते हैं। तो एक हम ग्राइंडर जार लेंगे और ये नारियल उसमें डालेंगे। इसके बाद में इसमें हम डालेंगे प्याज। मद्रास में जो वहाँ मद्रासी अनियन आती है वो डाली जाती है, तो यहाँ पर थोड़ी क्वांटिटी में हम प्याज का यूज़ करेंगे। और इसके बाद में इसमें अब हम डालेंगे मूंगफली। मूंगफली रोस्टेड डालना है, इस बात का ख्याल रखें, कच्ची ना डालें, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। और अगर आपके पास मूंगफली ना हो तो आप यहाँ पर भुने हुए चनों का यूज़ कर सकते हैं। मूंगफली से बहुत सौंधा टेस्ट आता है, तो आप यहाँ पर रोस्टेड मूंगफली ही डालें। और अब इसमें हम डालेंगे कुछ हरी मिर्चें। हरी मिर्चों को दो दो पीस में तोड़कर डाल देंगे, जिससे वो आसानी से पिस जाएं। और अब हम डालेंगे एकदम फ्रेश दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, तो अच्छे टेस्ट के लिए थोड़े से दही का यूज़ करेंगे। और अब हम डाल देंगे नमक। नमक के बाद में हमें इसे पीसना है। पहली बार पीसने में हल्का सा दरदरा पिसेगा, क्योंकि इसमें हमने पानी का यूज़ नहीं किया है। तो एक बार स्पून की हेल्प से इसको हम ऊपर से नीचे की तरफ मिक्स कर देंगे और इसमें अब हम पानी डालकर इसको पीसेंगे, एकदम स्मूथ पेस्ट बनाएंगे इसका। तो एक बार फिर से इसको हम 10 से 15 सेकंड के लिए फिर से इस तरह से पीस लेंगे। अब ये एकदम पिस चुकी है।
इसको अब हम एक बोल में निकाल लेंगे और अब एक नए स्टेप की तरफ चलते हैं, यानी कि तड़का लगाएंगे इसका। तो इसके लिए हम एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल और उसके बाद में ऑयल को गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद में हम डालेंगे राई। राई जब चटकने लगे तो इसके बाद हमें डालना है सूखी लाल मिर्च और सूखी लाल मिर्च के बाद में हम इसमें डालेंगे एकदम फ्रेश करी लीव्स। अगर फ्रेश आपके पास ना हो तो आप ड्राई भी यूज़ कर सकते हैं। तड़के को हम चटनी में डालेंगे और अच्छे से पूरी चटनी में तड़के को मिक्स कर देंगे। देखने में तो टेम्पटिंग ये लगता ही है, लेकिन टेस्ट बहुत ज़बरदस्त होता है जब इसका बघार यानी कि तड़का लग जाता है उसके बाद। तो चटनी तो हमारी बनकर एकदम रेडी है और बहुत टेस्टी है। तो चलिए अब हम इसके टिप्स भी देख लेते हैं। अगर आपके पास कच्ची मूंगफली हो तो उसको हल्का सा ऑयल डालकर रोस्ट कर लीजिए और छिलका उतार कर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चटनी का रियल टेस्ट चाहते हैं तो उसमें अदरक, लहसुन, हींग या शक्कर वगैरह का बिल्कुल भी यूज़ ना करें। नारियल के जो जूट होते हैं, जो बाल होते हैं, उससे आप खाद या फिर हेयर डाई बना सकते हैं। नारियल ख़रीदते पर यह ध्यान रखें, अगर नारियल भारी है तो इसका मतलब है कि नारियल फ्रेश है और उसमें पानी भी काफ़ी है। Thank you and good bye.